नमस्तार आप सभी को मेरे यूटीब चनल पे स्वागत है तो आज आज आप लोग को इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ ट्रेनी विडियो के बारे में कि करने से क्या फायदा है नहीं करने के क्या आप लोग इस वीडियो को पुरा देखिएगा समझेगा जहां कोई पर जी आप लोग आप मेरा सारी डीटेल्स आता है एक कि से अपिस एटी पर्टे नाम नाम पिता का नाम डेक्शन करने के बाद नेक्स्ट बर्त तो विडिःफाय हो जाते है तो इससे क्या प्यादे थे प्यादा है जो शाट राइप्टीघा कर रहे हैं उसके लिए फैदए यही है कि जब आप प्ता होते हैं तो आपके जब इस्जिग नहीं होगा इसी लिए इसका वेरिप्रिकेशन सु pornा जा रहा है और जब यहाइद कर लेथे हैं जब आप पास आउट होते हैं तो अपके जब इसका पृता व्ते हैं Prabल धुता होसे तो आप verification किये रहेंगे तो आप तो अपने अरू साथ डाल दिये जो कि आपका सही है spelling सही है उचारन सही है data of birth सही है सारे चीज़ डाल दिये है जब यह certificate आएंगे तो गलत तो नहीं आएंगे सही है और जो चात्र पाइटिया पास आउट है उसका नाम में गलत होगी या data of birth गलत है बहुत सारे चीज़ जो गलत हो चुके है वो चात्र यहां से correction नाम डाल के verification में आप डाल सकते है तो इससे क्या पादय होगे आप जब request डालेंगे तो जब भी NCBT पोटल को जब भी वहा फर्ट पेस पर ही दिया होगा है कि आप verification नहीं करते हैं तो आपका result process में नहीं होगा इसलिए आप लोग ट्रेनी विरिपेकरिकरियों कर लें जिससे कि आप पर रिजल फरकासित हो सके और आपको कोई परेशानी नहीं हो तो आप लोग ट्रेनी विरिपेकरिकरिक्शन करने के भाइदे भी जानगे आनी भी जानगे तो आप लोग नेचल को सब्सक्राइब किजिए का बैल राइक दबाईए का आज तो आप लोग को इस वीडियो मिछना आई फिर मिलते हैं नेट्स वीडियो में धन्यवाद वीडियो देखने के लिए